प्रसासन और व्यापारियों की हुई बैठक गाइडलाइन के अनुसार ही खुलेंगी दुकाने जुनजुनु के मंडावा में कोरोना महामारी के पड़ते संक्रमन की संख्या में लगातार बडोतरी होती जा रही है जो कि सरकार और प्रसासन के लिए एक चुनोती बन गया है जाज्य सरकार कोरोना को लेकर गाइडलाइन जारी कर लोगों को एतिहात बरतने की सला दी जा रही है वहीं प्रसासन के लिए लोगों को जागरू करने के साथ उनको किसी प्रकार की कोई परिशानी ना हो इसके लिए हर संभव प्रियास करने में जूटी हुई है लेकिन सरकार की ओर से जारी की गई जन अनुसासन कर्फ्यू के आदेश के बाद भी बाजारों में लोगों की भीड एका एक सडकों पर आने लगी है लोग कोरोना की पालना करने के बजार बेखो पीड का हिस्सा बनते दिखाई दिये गए सरकार के दुआरा जारी की गई गाइडलाइन के तहर सिर्फ आवशक वस्तों की दुकाने खोलने की ही आदेश हुए थे लेकिन बाजार में सभी प्रकार की दुकाने खोली गई जिसको लेकर प्रसासन ने ततपरता से कार्यवाही की और बिना वज़े खुली दुकानों को बंद करवा कर भीड को कम करने का प्रियास किया गया लोगों के दुआरा नियमों का बेखो फुलंगन होते देख ऐसा चो महावीर सिंग ने थाना फरिसर में ततकाल व्यापारियों को बुलाया और सक्त हिदायत देते हुए दिशा निर्देसों की पालना करने के लिए पाबंद किया और कहा कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो उनक कि दुपाने बंद रखी जाएंगे और इसकी सक्ती से पालना की जाएगे लोगों को समझा इसकी जारी है दुकान दार वगरा है जो किराना के और अपने फल शबजी नेडिकल वगरा इनके अलावा सभी दुपाने बंद रहेंगे